सोशल मीडिया पर बॉलीवुड सेलेब्स के बचपन की न जाने कितनी ही तस्वीरें अब तक वायरल हुई होगी। ऐसे में एक और सेलिब्रिटी के बचपन की फोटो हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस ब्लैक एंड व्हाइट फोटो में आप एक बच्चे को देख सकते हैं। यह बच्चा एक टाइम में नक्सली हुआ करता था। बड़ा होकर यह बच्चा बॉलीवुड का बड़ा हीरो बना। कहते हैं कि ये शादीशुदा होते हुए भी श्रीदेवी से शादी रचाई थी। क्या आप इन्हें पहचान पाए? अगर नहीं तो बता दें कि ये बॉलीवुड में डिस्को डांसर के नाम से भी मशहूर हैं। अब तो आप पहचान ही गए होंगे कि यह बच्चा और कोई नहीं बल्कि mithun chakravarti है। mithun chakravarti का जन्म सोलह जून उन्नीस सौ पचास को हुआ था। वे अपने करियर में अब तक तीन सौ पचास से अधिक फिल्मों में काम कर चुके हैं। कहते हैं फिल्मों में आने से पहले mithun chakravarti हेलन के असिस्टेंट रह चुके हैं। अस्सी के दशक में मिथुन दा डिस्को डांसर के नाम से मशहूर हो गए थे। mithun chakravarti ने Pune film and television institute of India से एक्टिंग सीखी। उन्नीस सौ छिहत्तर की फिल्म मृगया से मिथुन ने फिल्मों में एंट्री की। अपनी पहली ही फिल्म के लिए mithun chakravarti ने नेशनल अवार्ड जीता था। हालांकि इसके बाद mithun chakravarti ने अपने करियर का सबसे बुरा दौर भी देखा। उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे में मिथुन दा कई फिल्मों में आए, लेकिन उनकी सभी फिल्में फ्लॉप रही। उन्होंने एक के बाद एक लगातार तैंतीस फ्लॉप फिल्में दी। ये बात और है कि इसके बाद भी उन्हें स्टारडम पर कोई असर नहीं पड़ा। mithun chakravarti का नाम बॉलीवुड की कई हसीनाओं के साथ भी जुड़ा। mithun chakravarti का नाम को स्टार रंजीता, योगिता बाली, सारिका और अन्य अभिनेत्रियों के साथ जुड़ा, लेकिन श्रीदेवी के साथ उनके अफेयर की चर्चा सबसे ज्यादा हुई। और भी अधिक जानकारी के लिए Bollywood GupShup को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।